नमस्ते, Picture Recaps Hindi में आपका स्वागत है। आज मैं स्प्री नामक एक हॉरर क्राइम कॉमेडी फिल्म के बारे में बताऊंगा। बिगाड़ने वाले आगे सावधान रहें और ध्यान रखें। कई वर्षों से कर्ट नाम का एक व्यक्ति ऑनलाइन प्रसिद्ध होने का प्रयास कर रहा है। वह अपने चैनल कुट्स वर्ल्ड छियानवे पर हर तरह की चीजें करता है, जिसमें ड्रामाई लाइफ, वीडियो गेमिंग, जूतों की समीक्षा और अपने पसंदीदा कीबोर्ड शॉर्टकट के बारे में बात करना शामिल है। वह अपने पिता क्रिस को भी दिखाता है, जो एक डीजे के रूप में काम करता है और कर्ट की मां को बहुत समय पहले तलाक दे चुका है। चूंकि उसकी मां इस बात से बहुत परेशान थी, कर्ट ने एक अच्छा बेटा बनने, उसके साथ रहने का फैसला किया। भले ही वह कितना भी रिकॉर्ड कर लें, कर्ट को अपने वीडियो के लिए वफादार दर्शक नहीं मिले। उनकी संख्या कभी भी दोहरे अंक तक नहीं पहुंची। यह बॉबी और उसके चैनल बॉबी बेस कैंप से बहुत अलग है। एक बच्चा कर्ट बच्चों की देखभाल करता था और अब एक प्रसिद्ध प्रभावशाली व्यक्ति है। कर्ट खुद को बॉबी के दोस्त के रूप में देखता है, लेकिन बॉबी उसे बर्दाश्त करता है और उसे अपने कैमरे से दूर कर देता है। दस साल की असफल स्ट्रीम के बाद कर्ट एक ब्रेकिंग पॉइंट पर पहुंच गया है और अपने चैनल को द लेसन नामक चीज के साथ एक आखिरी मौका देने के लिए तैयार है, जिसका उद्देश्य लोगों को यह सिखाना है कि ऑनलाइन फॉलोअर्स कैसे हासिल किए जाएं। वह ढेर सारे कैमरों और ढेर सारी पानी की बोतलों के साथ अपनी कार को तैयार करते हुए शुरुआत करता है। इस कार का उपयोग कर्ट द्वारा स्प्री नामक एक राइड शेयर ऐप के लिए ड्राइवर के रूप में काम करने के लिए किया जाएगा और वह जिस पहले यात्री को उठाएगा वह एक आदमी है जो अपनी सीट बेल्ट लगाने से इनकार करता है और उसे कैमरों पर संदेह होता है, लेकिन कर्ट उसे बताता है कि वे सुरक्षा के लिए पुनः। यह व्यक्ति श्वेत वर्चस्व के सुसमाचार का भी प्रचार करता है और कर्ट को चिंता है कि यह नस्लवाद उसके लाइव स्ट्रीमिंग दर्शकों को नुकसान पहुंचा सकता है, जो वर्तमान में सिर्फ बॉबी है, इसलिए वह थोड़ा और लापरवाही से गाड़ी चलाना शुरू कर देता है। लड़का शिकायत करता है, लेकिन कर्ट उसे अपना मुफ्त बोतल बंद पानी पीने के लिए प्रोत्साहित करता है। यह पता चला है कि यह पानी जहरीला हो गया है और कर्ट ने पकड़े जाने के बिना ऐसा कैसे किया जाए, इस पर एक संपूर्ण वीडियो ट्यूटोरियल भी बनाया। फिर कर्ट कुछ संगीत बजाता है और स्टॉप साइन के माध्यम से गति बढ़ाता है, क्योंकि आदमी अपनी पिछली सीट पर खांसते हुए मर जाता है। कर्ट के एकमात्र दर्शक बॉबी को लगता है कि यह हत्या विचारों के लिए की गई कार्रवाई थी। फिर भी कर्ट को इससे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यह पाठ का हिस्सा है। कर्ट का अगला यात्री एक चतुर रियाल्टार है जो ट्रंक में अपना चिन्ह छोड़ता है। कुछ बातचीत के बाद वह अपनी पसंद से पानी की बोतल लेने जाती है और जल्द ही कर्ट की दूसरी शिकार बन जाती है। कर्ट कैमरे पर शरीर को ठीक से दिखाने के लिए पीछे की सीट पर जाता है और यहाँ तक कि मजाक में कहता है कि वह पानी भी पी सकता है। उस समय क्रिस ने कर्ट को फोन करके चलने के लिए कहा, लेकिन कर्ट ने फोन काट दिया। फिर वह अपने ट्रैक को कवर करने के लिए आगे बढ़ता है। वह महिला के मृत चेहरे का उपयोग करके उसके फोन को अनलॉक करता है और राइड ऐप पर खुद को पाँच स्टार देता है। फिर वह एक टेक्स्ट संदेश का उत्तर एक असभ्य संदेश के साथ देता है ताकि महिला को कार्य बैठक में अपेक्षित न किया जाए। शरीर से छुटकारा पाने के बाद कर्ट अपने अगले यात्री मारियो नाम के एक अपघर्षक मीटहेड को उठाता है। कर्ट अपना कुछ संगीत बजाने की कोशिश करता है, लेकिन मारियो इसकी शिकायत करता है। वह मुफ्त पानी को छूने से भी इनकार कर देता है। फिर कर्ट मारियो की शिकायतों को नजरअंदाज करते हुए दूसरे यात्री को लेने के लिए चक्कर लगाता है, क्योंकि उसने ही पूल विकल्प चुना था। यात्री जेसी नामक एक प्रसिद्ध प्रभावशाली और स्टैंड अप कॉमेडियन है, जो मारियो द्वारा उसे मारने की बात सुनते ही यात्रा रद्द कर देती है और चली जाती है। मारियो कर्ट को अपने पीछे आने के लिए प्रेरित करता है और कर्ट उसे कार में बिठाने के लिए उसे मुफ्त में ड्राइव करने की पेशकश करता है। जैसे ही वह गाड़ी चलाता है, कर्ट सुनता है कि उसके बहुत सारे अनुयायी हैं और वह उससे पूछता है कि उसने यह कैसे किया, जिस पर उसने जवाब दिया कि वह बस मजाकिया है। फिर कर्ट मदद मांगता रहता है और मारियो उस पर बेहद अनुचित टिप्पणियां करता रहता है। इसलिए जेसी कार छोड़ने से पहले अपने Social Media के लिए सब कुछ रिकॉर्ड करती है। इन दो खौफनाक लोगों द्वारा उसे परेशान करने से तंग आकर अब कर्ट परेशान है क्योंकि उसने एक वास्तविक सफल प्रभावशाली व्यक्ति से दोस्ती करने का मौका खो दिया है। इसलिए वह अचानक मार्ग बदलता है और मारियो को एक दूर के निर्माण स्थल पर ले जाता है। वह इतनी तेजी से गाड़ी चला रहा है कि मारियो बीमार महसूस करने लगता है और कर्ट उसे अब कार छोड़ने के लिए कहता है। मारियो शिकायत करता है, लेकिन फिर भी चला जाता है क्योंकि उसे खुद को राहत देने की जरूरत होती है। और उस पल में कर्ट पूरी मात्रा में अपनी कार को मारियो पर पटकने के लिए गति बढ़ा देता है, जिससे शरीर कार के ऊपर उड़ जाता है और सामने की खिड़की पर एक परिपूर्ण स्थिति में आ जाता है। कैमरे के लिए खूनी कोण। मारियो के शव को फेंकने और कार की सफाई करने के बाद कर्ट जेसी को उसके Social Media पर घूरता है और देखता है कि उस रात उसका एक स्टैंड अप शो है। वह इसे एक संकेत के रूप में देखता है और कहता है कि वह और जेसी एक ही रात में घटित होने वाली दो बड़ी चीजें हैं। कर्ट अभी तक बड़ा नहीं है क्योंकि उसके पास अभी भी एकलंकीय दर्शक हैं और उसका एकमात्र टिपर बॉबी है जो अभी भी सोचता है कि हत्याएं नकली हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि वह स्वयं एक बहुत ही नकली रचनाकार है। वह हमेशा बेघरों के साथ मजाक करता रहता है और एक बार जब उसने कथित तौर पर उनकी मदद की थी तो यह सब कैमरे के लिए किया गया था। यह जेसी जैसी बिल्कुल नहीं है जिसे लोग इसलिए पसंद करते हैं कि वह कितनी सच्ची और भरोसेमंद है। कुछ क्षण बाद कर्ट गैस स्टेशन पर रुकता है, जहां वह रियाल्टार के संकेत से छुटकारा पाता है और बॉबी के साथ बहस करते हुए टैंक को फिर से भरता है, जो उसे बताता है एक बार कार से सारा खून साफ हो जाने के बाद कर्ट अपने अगले यात्रियों सोशलाइट्स की तिकड़ी, जिसमें रिचर्ड, केंद्रा और लंदन शामिल हैं, के लिए लापरवाही से गाड़ी चलाकर बॉबी की तरह चीजों को मसालेदार बनाने की कोशिश करता है। पहले तो रिचर्ड और केंद्रा कर्ट के गाड़ी चलाने के तरीके से डर गए, लेकिन लंदन उत्साहित है क्योंकि उसे लगता है कि वह एक साहसिक कार्य पर है और कर्ट के साथ बातचीत करने के लिए आगे की सीट पर कूद जाती है। आखिरकार कर्ट फिर से रास्ता भटक जाता है और तीनों को एक कबाड़खाने में ले जाता है और रिचर्ड और केंद्रा को सनरूफ लगाने के लिए कहता है क्योंकि यहाँ एक सुंदर दृश्य है जो Social Media तस्वीरों के लिए बिल्कुल उपयुक्त है। रिचर्ड और केंद्रा साथ खेलते हैं और मौजमस्ती करते हैं, लेकिन फिर कर्ट तेजी से गाड़ी चलाना शुरू कर देता है और अचानक सनरूफ बंद कर देता है, जिससे उसके अगले शिकार फंस जाते हैं, जबकि उसका गाना पृष्ठभूमि में बजता रहता है। उसी समय कबाड़खाने के कुछ जंगली कुत्ते खाना खाने के लिए रिचर्ड और केंद्रा पर कूद पड़ते हैं और कर्ट लंदन को मारने के लिए एक पावर ड्रिल लेता है जिसे वह अपनी कार में रखता है। बाद में कर्ट अपने वाहन को कार वॉश में ले जाता है। इस तरह के और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन चालू करें और चैनल की मदद के लिए एक लाइक छोड़ें। देखने के लिए धन्यवाद।